हेलो स्टूडेंट्स, मैं SANJEEV MISHRA अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सब स्वस्थ, मस्त और अपनी पढ़ाई में पूरी तरह व्यस्त होंगे। कहानी लेखन शीर्षक है प्रयत्न से सफलता। प्रिय विद्यार्थियों, आज हम सब मुद्दों के आधार पर कहानी लेखन लिखना सीखेंगे। प्रश्न कैसे पूछा जाएगा? निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर, निम्नलिखित यानी नीचे लिखे हुए जो मुद्दे हैं ये सब मुद्दे कहलाते हैं, आधार पर 70 से 80 शब्दों में कहानी लिखकर उसे उचित शीर्षक दीजिए तथा सीख लिखिए। अब परीक्षा में यह पाँच मार्क के लिए, फाइव मार्क्स के लिए पूछा जाएगा। अब यहाँ पे यह ध्यान में रखना है कि मुद्दे दिए रहेंगे, इसी को आधार बनाकर आपको कहानी लिखना है। कहानी लेखन के नियम में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि कहानी तीन पैराग्राफ में, कम से कम तीन पैराग्राफ में होनी चाहिए और उसको उचित शीर्षक देना है। शीर्षक का मतलब मैंने बताया था कहानी को नाम देना है। सीख लिखना है। सीख का मतलब होता है उस कहानी से हमें क्या ज्ञान मिल रहा है, क्या जानकारी मिल रही है। अब मुद्दे क्या हैं? एक विद्यार्थी असफलता मिलना, निराश होकर आत्महत्या करने जंगल में जाना, मकड़ी को बार-बार ऊपर चढ़ते देखना, सफलता का मार्ग मिलना, वापस लौटकर परिश्रम करना, सफलता मिलना, सीख, ये मुद्दे हैं। अब यहाँ पे यह ध्यान रखिए कि ये जो शुरुआत के दो मुद्दे दिए हुए हैं, इन्हीं मुद्दों, दो मुद्दों से हम अपना पहला पैराग्राफ बनाएँगे। एक विद्यार्थी मतलब उसका कोई नाम होगा, वह किसी विद्यालय की किसी कक्षा में पढ़ता होगा। असफलता मिलना अर्थात वह पढ़ाई लिखाई नहीं करता होगा, परिश्रम नहीं करता होगा, इस कारण उसे परीक्षा में सफलता नहीं मिलती, वह पास नहीं होता है, पास नहीं होता है, फेल हो जाता है, असफल होता है, तो उसके दोस्त यार उसे जरूर चिढ़ाते होंगे। तो ये सारी बातें पहले पैराग्राफ में। अब परीक्षा में असफल हुआ तो उसका क्या प्रभाव उसके ऊपर पड़ा, वह वहाँ पे यहाँ तक जो है हम दूसरे पैराग्राफ में लिखेंगे। यही मुख्य पैराग्राफ होगा। यह तो भूमिका हो गई, आपने परिचय दिया कि कहानी किसकी लिख रहे हैं। फिर निराश होकर वह आत्महत्या करने के लिए जंगल में गया, तो निश्चित है कि यह शहर की कहानी नहीं होगी, गांव की होगी। क्यों? क्योंकि शहर में जंगल नहीं होते हैं, तो यहाँ पे गांव का नाम भी आ जाएगा।
वह जंगल में गया, वहाँ पे फिर उसने जो कुछ देखा, जंगल का वर्णन भी करना है। मकड़ी को पेड़ पर चढ़ते बार बार देखता है, गिरते देखता है तो उसे समझ में आ जाता है कि जब यह मकड़ी बार बार चढ़ने की कोशिश कर रही है, गिर रही है, फिर भी चढ़ने का प्रयास कर रही है और अंत में वह देखता है तो मकड़ी पेड़ पर चढ़ जाती है तो उसे सफलता का रास्ता मिल गया कि किस तरह से परीक्षा में सफल हुआ जाता है। करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर पड़त निशान। अगर इसी तरह मैं भी परिश्रम करूँगा तो मैं भी सफल हो जाऊँगा। अब यहाँ से अंतिम पैराग्राफ कि वह बच्चा जिसका नाम आपको रखना है वापस लौटकर खूब परिश्रम करने लगता है, दिन रात पढ़ाई करता है, खेलना कूदना बंद करता है और जब परीक्षा होती है तो वह अच्छे नंबरों से पास हो जाता है। सीख क्या मिली कि हमें हमेशा परिश्रम करना चाहिए, जीवन में सफलता असफलता आती रहती। शीर्षक क्या हो जाएगा? प्रयत्न से सफलता। आइए इस कहानी को हम लोग लिखकर देखते हैं। अब उसी मुद्दे के आधार पर हम लोग को कहानी लिखना है। वो मुद्दे एग्जाम में दिए रहेंगे तो मुद्दे नहीं लिखना है, सीधा यहाँ से लिखना। उत्तर डालिए और यहाँ पे शीर्षक देना होता है। शीर्षक यानी कहानी का नाम। हमें शीर्षक कभी भी परीक्षा में बाद में लिखना चाहिए, अंत में लिखना चाहिए। कारण है, कारण यह है कि पूरी कहानी के लिखने के बाद हमें यह पता चल जाता है अच्छी तरह से कि कहानी को क्या नाम देना है। जैसे कहानी मैंने लिख लिया है तो मुझे पता है कहानी का क्या नाम, क्या शीर्षक होना चाहिए। मैंने इसको दो नाम दिया है, एक कोशिश से कामयाबी, मतलब प्रयास करने से सफलता मिलेगी, अथवा श्रम से ही सफलता का मार्ग, इसे भी कह सकते हैं प्रयत्न से सफलता। आइए देखते हैं कहानी किस तरह से है। तो आपको इस तरह से एग्जाम में लिख करके अंडरलाइन करना चाहिए, पैराग्राफ बनाकर लिखना है। पहले पैराग्राफ में सबसे पहले तो उस बच्चे का परिचय देना है, कहाँ क्या पढ़ता है वह बताना है। रामपुर नामक एक गांव था। यह गांव कोई भी, किसी भी गांव का आप नाम ले सकते हैं। उस गांव में रमेश नाम का एक लड़का रहता था। अब उस बच्चे का नाम लीजिए, जो लड़ बच्चा विद्यार्थी है, पढ़ता है, उसका नाम हमने क्या रखा, रमेश। वह पढ़ने में बहुत कमजोर था। उसके भाई बहन और मित्र हमेशा अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होते थे। यानी वह पढ़ाई लिखाई में तो कमजोर था, लेकिन उसके दोस्त जो थे, उसके भाई बहन जो थे, वे अच्छे अंक पाया करते, अच्छे मार्क मिलते थे। परंतु रमेश को कम अंक मिलते थे, इसलिए उसे हमेशा शर्मिंदा होना पड़ता था। तो आप तो जानते ही हैं कि जो बच्चे अच्छे नंबर नहीं पाते हैं उनको हमेशा चारों तरफ शर्मिंदा होना पड़ता है। तो ये हमने परिचय दे दिया। अब दूसरे पैराग्राफ में रमेश नौवीं कक्षा में दूसरी बार अनुत्तीर्ण हुआ था। अनुत्तीर्ण होना यानी फेल हुआ। नौवीं में दूसरी बार वह फेल हो गया तो उसे बहुत दुख हुआ। वह निराश हो गया और आगे बढ़ने की उसकी भावना समाप्त हो गई। उसे लगने लगा कि पढ़ाई लिखाई वह नहीं कर पाएगा, वह आगे नहीं पढ़ सकता है। उसके अंदर इतनी इतनी हिम्मत नहीं है कि वह फिर पढ़ सके। परीक्षा फल मतलब रिजल्ट पता चलने पर उसने सोचा कि अब कौन सा मुंह लेकर घर जाऊं, इसे बद, इस बदनामी को झेलने की अपेक्षा मर जाना अच्छा है। जब वह फेल हो गया तो उसके मन में यह विचार आने लगा कि वह घर कौन सा मुंह लेकर जाए, क्या सोच करके जाए। घर जाएगा तो उसे बदनामी मिलेगी, लोग चिढ़ाएंगे, पास पड़ोस के बच्चे उसे चिढ़ाएंगे। इससे अच्छा उसने सोचा कि क्यों न मैं आत्महत्या कर लूं। यह विचार मन में आते ही रमेश सबकी नजर बचाकर गांव के निकट सुनसान जंगल में चला गया। उसने आत्महत्या करने का निश्चय कर लिया था। रमेश एक पेड़ की डाल पर रस्सी का फंदा डालने लगा। फंदा डालने लगा। किस लिए डालने लगा? कि उसे आत्महत्या करनी थी। आत्महत्या क्यों करनी थी? क्योंकि वह नौवीं में दूसरी बार फेल हो गया था। उसे लग रहा था कि घर गया तो उसकी बदनामी होगी। रस्सी बांधते समय अचानक उसकी नज़र एक मकड़ी पर गई। मकड़ी स्पाइडर आप जानते ही हैं, जाला लगाती है। मकड़ी पेड़ पर चढ़ने का प्रयास कर रही थी, परंतु बार बार नीचे गिर जाती थी। वह कई बार पेड़ पर चढ़ी और गिरी, फिर भी उसने हार नहीं मानी। रमेश ने क्या देखा कि एक छोटी सी मकड़ी है, बार बार पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करती है और बार बार नीचे गिर जाती है, फिर भी उसने हार नहीं मानी। वह लगातार कोशिश करती रही। अंत में वह, वह पेड़ पर चढ़ने में सफल हो गई। उसने क्या देखा कि वह मकड़ी बार बार पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करती रही और अंत में वह पेड़ पर चढ़ने में सफल हो गई। मकड़ी की सफलता को देखकर रमेश की निराशा गायब हो गई। रमेश ने जब यह देखा, यह छोटी सी मछली मकड़ी जो है वह आराम से कई बार सब असफल हुई, लेकिन उसने हार नहीं मानी, कोशिश की और अंतिम में सफल हो गई। तो यह देख करके उसके मन से निराशा की भावना चली गई। मकड़ी से उसे जी तोड़ अर्थात खूब परिश्रम करने की प्रेरणा मिली। उसने सोचा, जब छोटी सी मकड़ी अपने प्रयत्न से सफल हो सकती है तो मैं क्यों नहीं हो सकता हूँ। तो उसके मन में यह विचार आया, यह मकड़ी तो बहुत छोटी है, यह जब सफल हो सकती है तो मैं भी सफल हो सकता हूँ। बार बार इसने कोशिश किया और इसको सफलता मिल गई, मैं भी बार बार प्रयास करूँ तो मुझे भी अवश्य सफलता मिलेगी। मुझे भी असफलता से निराश नहीं होना चाहिए। यह पॉजिटिविटी है, सकारात्मकता है। इंसान कहते हैं ना कि बार बार प्रयास करे तो सफलता अवश्य मिलेगी। मकड़ी से सफलता का ज्ञान पाकर रमेश घर लौट गया। घर लौट गया। उस दिन से वह खूब ध्यान लगाकर, मन लगाकर पढ़ने लगा। इस बार परीक्षा में उसे सुनहरी सफलता मिली। सुनहरी सफलता यानी अच्छी सफलता मिली, अच्छे अंक मिले, अच्छे मार्क मिले। सभी ने उसकी खूब प्रशंसा की। तो यह हमारी कहानी हुई। कहानी इस तरह लिखना चाहिए, उसमें बीच में बातचीत भी होनी चाहिए। अब इस कहानी से हमें शिक्षा क्या मिली वह देखते हैं। सीख मिली, शिक्षा मिली, ज्ञान मिला। मनुष्य मनुष्य को असफलता से निराश नहीं होना चाहिए। जीवन में असफलता और सफलता दोनों में से एक मिलती है। असफलता मिलने पर हमें फिर से प्रयास करना चाहिए। मेहनत और लगन से काम करने पर ही सफलता मिलती है। तो प्यारे बच्चों, आप भी असफलता से घबराएं नहीं, मन लगाकर, दिल लगाकर मेहनत करें, परिश्रम करें, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। अगर प्रयत्न करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी।
स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में ही कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर कीजिए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।